हलो फ्रेंड सन्माटर्स डेंड हीुमन एनाटॉमी एंड फिजियोलोजी सेकंड बीपी टू जीरोवन टीके इस वीडियो में हम लोग यूनिट फोर में इंडोक्राइन सिस्टम में इस्ट्रक्चर एंड फंक्शन आफ एड्रिनल ग्लैंड के बारे में बात करेंगे इस वी आफ एड्रिनल ग्लैंड के बारे में बात करते हैं तो बैसिकली जो हमारा एड्रिनल ग्लैंड है वो हमें यहां पे पेर में अपने बाडी में देखने को मिलता है मतलब हमारे बाडी में दो एड्रिनल ग्लैंड होते हैं और जो एड्रिनल ग्लैंड है इनको हम लोग यहां जो adrenal gland है वो pair में देखने को मिलते हैं, तो अगर हम लोग simply देखें, तो हमारी हर एक जो kidney है, उसके यहाँ पे उसकी जो superior ऊपर की position है, वहाँ पे हमें adrenal gland देखने को प्राथ होता है, और अगर इसके shape को देखें, तो इसका जो shape है, वो flattened होता है, और उसके साथ साथ में एक pyramid shape का यहाँ पे structure होता है, तो अगर हम लोग simply diagram में बात करते हैं, तो यह जो हमारा diagram है, अगर उसमें देखें, तो जो हमारा, यह जो हमारी यहाँ पे है, यह kidneys है, एक हमारी जो left kidney है, वो है, एक हमारी right kidney है, तो अगर हम लोग simply यहाँ पे देखें, तो यह जो हमारी दो यहाँ पे kidney है, उनके ऊपर हमें ये जो एक gland देखने को मिला है, और एक gland ये है, ये basically हमारे adrenal gland होते हैं, ये हमारी जो left kidney है, वो यहाँ पे है, तो इसके ऊपर जो adrenal gland है, उसको हम लो left adrenal gland के नाम से indicate करते हैं, और ये हमारी right kidney है, और इसके ऊपर ये जो gland है, इसको हम लो right adrenal gland है, उसके न अंदर जो adrenal gland है, हर एक adrenal gland approximately 3 से 5 cm लंबा हमें देखने को मिलता है, उसके बाद में अगर इसकी चौड़ाई को देखें, विर्ध को देखें, तो approximately 2 से 3 cm हर एक adrenal gland होता है, और इसकी जो मोटाई है थिकने से वो 1 cm से थोड़ा सकम हमें देखने को मिलती है, तो इसकी जो है वो तीन से पांट सेंटिमीटर है चौडाई इसकी 2 से 3 सेंटिमीटर होती है और इसकी जो थिकने से मुटाई है वह हमें 1 सेंटिमीटर से थोड़ा सा कम देखने को मिलती है और अगर इसके weight के बारे में बात करते हैं तो जो हमारा adrenal gland है वो हमें 3.5 से 5 gram के आसपास इसका weight हर एक adrenal gland का होता है तो अगर हम लोग simply यहाँ पे कहें तो जो adrenal gland है वो pairs में होते हैं यह हमारा suprarenal gland भी कहलाते हैं क्योंकि यह हर एक kidney के ऊपर हमें देखने को मिलते हैं यह हमारे flat end और कह सकते हैं कि जो हमारा होता है pyramidal से उसके यहाँ पे structure होते हैं यह जो adrenal gland है हर एक adrenal gland 3 से 5 cm लंबा 2 से 3 cm चौड़ा और इसकी जो thickness है वो approximately 1 cm से हमें थोड़ा से कम देखने को मिलती है और इसका जो mass है weight है वो 3.5 से 5 gram के आसपास हमें देखने को प्राप्त होता ह अब अगर हम लोग जो adrenal gland है उसके structure को देखे तो जो हमारा adrenal gland है वो basically हमें यहाँ पे structurally और functionally दो अलग-अलग regions में इसको हम लोग divide करते हैं इसमें जो पहला region है वो इसका जो होता है कि सकते हैं कि जो होता है यहाँ पेरिफेरली जो adrenal cortex का area है उसका जो बाहर का adrenal cortex का area है वो जो adrenal gland है उसके में 80-90% हमारे adrenal gland को बनाने का ये काम करता है उसके बाद में यहाँ पे इसके अंदर और इसके centrally जो हमारा located region है उसको हम लोग adrenal medulla के नाम से indicate करते हैं तो अगर हम लोग simply again diagram में बात करें अगर इस diagram में देखें तो ये हमारा जो adrenal gland है वो है ये एक हमारा जो pyramid shape का structure है वो यहाँ पे है अगर इसको देखें तो इसमें इसका जो हमारा 80-90% का ये जो बाहर का area है वो basically हमारा जो adrenal cortex है वो कहलाता है और इसके जो अंदर का हमारा small space है center का space है उसको हम लो adrenal medula के नाम से यहां पे indicate करते हैं तो इस तरीके से जो हमारा adrenal gland है वो हमें यहां पर 2 distinct जो region है उसमें उसको हम लोग divided कर सकते हैं अबगर हम लोग लोग यहां पे देखते है तो जैसा की हमारा thyroid gland था वैसे ही हमारा जो adrenal gland है यह भी हम वेस्कुलराइज देखने को मिलता है, इसके अंदर काफी सारी blood vessels हमें यहाँ पे देखने को प्राप्त होती है, तो अब अगर हम लोग इस place पे बात करते हैं, तो जो हमारा यहाँ पे, जो हमारा adrenal cortex का यहाँ पे वो reason होता है, वो basically हमारे steroid hormones को produce करता है, और यह जो steroid hormones हैं, यह हमारे life के लिए काफी essential होते हैं, अगर यह जो हमारे steroid hormone है, जो की adrenal cortex से release होते हैं, अगर यह completely इनका हमारे body से loss हो जाता है, यह जब यहाँ से produce or secret नहीं होते हैं, तो क्या होता है, कि उस condition में जो humans हैं, उनकी हमें death भी होते हुए देखने को मिल सकती है, क्योंकि जब इनकी absence हो जाती है, तो हमें dehydration की इस्थिति अपने patient के अंदर वो देखने को मिलती है, पानी की उसके अंदर काफी कमी हो जाती है, और electrolyte का भी imbalance हमें उसके अंदर देखने को मिलता है, जिसके कारण हमारे patient की यहाँ पे death भी हो सकती है, इसके लिए हम लो hormone replacement therapy को basically यहाँ पे use करते हैं, बाहर से इन hormones को patient को देने का काम करते हैं, उसके बाद में अगर हम लो adrenal medulla के बारे में बात करते हैं, तो यह basically हमारे तीन जो catecholamine hormones हैं, उनको produce करता है, जो catecholamine हैं, यह क्या होते हैं, यह हमारे जो nor epinephrine hormone है, epinephrine hormone है, और small amount में dopamine, यहाँ पे यह जो adrenal medulla है, वो हमें produce करते हुए देखने को मिलता है, तो में आसान तरीके से कह सकते हैं, कि जो adrenal cortex का बाहर का हमारा इसका region है, वो basically steridal hormone को secrete करता है, और अंदर का जो center का region है, जो की adrenal medulla कहलाता है, वो यहाँ पे nor epinephrine, epinephrine और small amount में dopamine को secrete करता है, और यह तीनों hormones collectively, यहाँ पे katecholamine के नाम से इसको हम लोग indicate करते हैं, अब आईए, अब हम लोग इनको एक एक करके, यह जो हमारे दोनों region है, adrenal cortex है, और adrenal medulla है, उनके बारे में detail में बात कर लेते हैं, तो सबसे पहले हम लोग जो बाहर का region है, जो की adrenal cortex यहाँ पे है, उसके बारे में बात कर लेते हैं, तो जो हमारा adrenal cortex का जो यहाँ पे region है, उसको basically हम लोग तीन zones में divide करते हैं, और यह जो हमारे यहाँ पे इसके तीन jones होते हैं, यह हमें अलग-अलग harmons को secret करते हुए देखने को प्राहपत होते हैं तो अगर हम लोg simply देखें तो अगर यह जो diagram है उसको देखें, तो जब हम इतने area को zoom करते हैं तो यहाँ पे हमें तीन अलग-अलग रीजन देखने को मिलते है पहला रीजन ये है दूसरा रीजन ये है और तीसरा रीजन हमारा ये है और अंदर का जो रीजन है ये हमारा एडरिनल जो मेडुला है उसका रीजन होता है तो ये एक रीजन दो रीजन और ये तीसरा रीजन हमारा जो एडरिनल कॉर्टेक्स है वो secretions हैं, उनके बारे में यहां पर बात कर लेते हैं, पर हम लोग यहां पर जो हमारा adrenal cortex है, उसके तीनों region को देखें, तो इसका जो हमारा सबसे outer zone है, सबसे ऊपर का zone है, उसको हम लोग यहां पर जोना, जो हमारा होता है, ग्लो मेरोलोसा उसके नाम से इंडिकेट करते हैं, जो ना ग्लो मेरोलोसा के नाम से इंडिकेट करते हैं, और इसके अंदर जो हमारी सेल्स होती हैं, वो बिसिकली यहाँ पर हमारे मिनरलों कार्टिकोईट हार्मोन्स को हमें सिक्रीट करते हुए देखने को मिलती हैं, तो यह पर हमारा जो होता है mineral हो इसका मतलब होता है minerals तो यह जो हमारे carticoid hormone है जो की mineral carticoid hormone है यह basically हमारे body के अंदर जो mineral की homeostasis है जो हमारे minerals है उसका जो normal level है उसको हमें यह hormones affect करते हुए देखने को मिलते हैं तो अगर हम लोग simply जो diagram है उसमें देखें तो यह जो हमारा इस प्लेस पे जो एडिनल कर्टेक्स का सबसे उपर का रीजन है, ये जो हमारा रीजन है, इसको हम लोग जोना ग्लो मेरलोसा के नाम से इंडिकेट करते हैं, और ये अधिकतर हमारा जो होते हैं, मिनरला कार्टिकोयाड उनको हमें सिक्रीट करते हुए, देखने को मिलते हैं और eldosterone को भी है हमें small amount में secret करते हुए देखने को प्रात होते हैं उसके बाद में अगर हम लोग जो इसका दूसरा zone है जो की इसका middle zone है उसके बारे में बात करते हैं तो ये इसका हमारा सबसे widest zone होता है तीनों zone में सबसे चौड़ा zone जो है वो हमारा यह के अंदर की जो cells होती है वो यहाँ पे हमारे glucocarticoid hormones को हमें secret करते हुए देखने को मिलती है तो again यहाँ पे जो सब्द है glucose का मतलब होता है glucose तो यह हमारे body के अंदर जो glucose की homeostasis है glucose का normal level है उसको हमें affect करते हुए देखने को प्राप्त होते हैं तो आइए again इसको भी हम लोग diagram में देख लेते हैं तो यहाँ पे अगर हम लोग यह जो region है beach का region उसको देखें तो यह सबसे widest हमारा जो region है वो यहाँ पे है जिसको हम लोग जो ना फैसिकुलेटा के नाम से indicate करते हैं और यह basically जो glucocarticoid है उसको हमें यहाँ पे secret करते हुए देखने को मिलता है और यह ज region basically हमारा यहाँ पे इसका जो सबसे अंदर का region है वो होता है जिसको हम लोग जो होता है हमारा वो रेटिकुलेरिस उसके नाम से indicate करते हैं और यह जो हमारा जो ना रेटिकुलेरिस है इसकी जो cells होती है वो हमें small amount में जो weak androgens हैं हार्मोंस हैं उनको हमें secret करते हुए देखन को मिलती है और यह जो हमारे यहाँ पे weak जो हमारे androgens है वो basically हमारा जो होता है muscularizing effect उसको यहाँ पे हमें so करते हुए देखने को मिलती है हमारा जो यहाँ पे एक तरसे जो हमारी muscles है उनको हमें properly form करते हुए देखने को मिलती है अब आये हम लोग यहाँ पे जो हमारे hormones हैं ज सिक्रीट होता है और हमारी अंदर की जो जो होन है जो की हमारा जो एंडोल्जन से उनको सिक्रीट करता है इन हार्मोन के फंक्शन के बारे में भी बात कर लेते हैं सबसे पहले हम लोग जो हमारी आूटरमोस्ट लेयर है जो की जोना Glomerulosa कहलाती है उसके द्वारा सिक्रीट होने वाले Mineralo Carticoide के बारे में बात कर लेते हैं तो अगर हम लोग Mineralo Carticoide को देखे हैं तो जो Eldosterone है वो basically हमारा यहाँ पे Major जो Mineralo Carticoide है वो यहाँ पे होता है और जो हमारी इसकी cells होती है वो अधिकतर हमारा जो Eldosterone है उसको हमें सिक्रीट करते हुए देखने को प्राप्त होती है और यह जो Eldosterone है यह basically हमारे body के अंदर जो sodium ions होते हैं और potassium ions होते हैं उनकी जो homeostasis है उसको हमें regulate करते हुए देखने को मिलता है तो जब हम लोग यहाँ पे जो हमारा URENERI SYSTEM है उसमें बात कर रहे थे वहाँ पे kidney में हम लोगोंने एक जो हमारा SYSTEM है उसके बारे हम बात किया था जो की कहलाता है RENINE ANGEO TENSINE ALDOSTERON SYSTEM तो वहाँ पे हम लोगोंने ALDOSTERON का जो proper function है कि वो हमारे जो blood pressure है blood volume है उसको किस तरीके से regulate करता है और उसमें जो उसको वहाँ पे proper regulate करने के लिए किस तरीके से वो sodium और potassium ions की homeo stasis को हमारे blood के अंदर maintain करता है उसके बारे में हम लोगों ने वहाँ पे detail में बात कर रखा है तो उसकी link आपको description में मिल जाएगी वहाँ पे जाके आप इसको अच्छे से देख सकते हैं तो हम लोग simply कहा है तो जो mineralocarticoid में main hormone है जो की aldosterone है वो हमारे blood के अंदर sodium और potassium ion की homeo stasis को maintain करता है उसके साथ-साथ में यह हमारा जो blood pressure है और blood का volume है उसको भी हमें regulate करते हुए देखने को मिलता है और अगर हम लोग aldosterone के एक और function को देखें तो यह basically हमारे urine के थुरू जो H plus iron है acids है उनको हमें excrete करते हुए देखने को मिलता है उसके excretion को promote करता है बढ़ाता है तो जब हमारे जो blood के अंदर H plus iron है acid है वो urine के थुरू secretion को जब यह promote करता है तो क्या होता है कि हमारा जो body है उसके अंदर जो acids हैं वो हमें वहाँ पे remove होते हुए देखने को मिलते हैं और जब acid हमारे body से remove होते हैं तो यह basically acidosis को हमें prevent करते हुए देखने को मिलता है blood की acidity एक level से जादा न बढ़ने पाए blood के pH को एक proper range में maintain करते हुए हमें देखने को राप्त होता है उसके बाद में अगर हम यहाँ दूसरा हार्मोन है जो कि हमारी जो beach की layer है उसके द्वारा secret होता है जो कि zona हमारा जो होता है fasciculata उसके नाम से indicate करते हैं वो है हमारा यहाँ पे glucocarticoide तो अगर हम लो glucocarticoide को देखें तो इसके द्वारा हमें तीन हार्मोन secret होते हुए देखने को मिलते हैं जो पहला हार्मो है वो हमारा यहाँ पे जो कार्टिसोल है वो कहलाता है दूसरा हमारा हार्मोन यहाँ पे जो होताव कार्टिको इस्टेरॉन है उसके नाम से इंडिकेट करते हैं और यह तीनों हमारे glucocarticoide यहाँ पे simply होते हैं और इसमें भी जो हमारा है कार्टिसॉल वो यहाँ पे सबसे मेन हमारा हार्मोन है अब अगर हम लोग यहाँ पे जो ग्लुको कार्टिकॉाइड है उसके क्या हमारे बॉडी में इफेक्ट होते है अगर उसके बारे में देखें तो जो Glucocartiquide है यह हमारा जो protein है उसके breakdown को यहाँ पे उसके breakdown के rate को बढ़ाने का काम करता है और जब protein का breakdown होता है तो फिर इस place पे हमारे जो हमारे body की amino acid की requirement है वो हमें fulfill होते हुए देखने को मिलती है और यह basically जो protein का breakdown है वो हमारे muscle fibers में कराते हुए हमें देखने को मिलता है तो हम आसान तरीके से कह सकते हैं कि जो हमारा Glucocartiquide है वो हमारे muscle fibers के अंदर protein के breakdown के rate को increase करने का काम करता है तो अगर हम बात करते हैं तो जब हमारा protein का breakdown होता है तो उसमें से जो कुछ amino acid निकलते हैं वो हमारे body में glucose के formation में हमें use होते ह हुए देखने को मिलते हैं उसके बाद में जो दूसरा function है वो इसका क्या है कि यह हमारे जो liver के cells है उनमें Glucocartiquide liver के cells को stimulate करता है और फिर जो liver के cells है वो हमारे कुछ amino acids को और जो lactic acid है उससे फिर वो glucose के formation को यहां पे increase करता है तो इस तरीके से हमारा जब protein का breakdown हुआ तो उस में से कुछ amino acid हमारी जो यहां पे liver की cells है वहां पे वो हमें यहां पे जो glucose है उसमें convert होते हुए देखने को मिलते हैं इसके साथ साथ में यह जो liver की cells है वहां पे glucocartiquide हमारे lactic acid को glucose में convert करने की process को भी stimulate करता है उसके बाद में जो इसका तीसरा function है वो क्या है कि यह यहां पे जो glucocartiquide है यह जो lipolysis है उसकी process को भी stimulate करता है तो यह हमारे lipid के breakdown की process को यहां पे stimulate करता है जिसको हम लोग lipolysis के नाम से indicate करते हैं और हमारे body में जो सबसे ज़्यादा पाये जाने वाला lipid है वो triglycerides होते हैं तो हम simply कह सकते हैं कि यह triglyceride के breakdown को हमें stimulate करते हुए देख देखने को प्रार्थ होता है उसके बाद में अगर हम लोग इसका जो चौथा function है उसको देखें तो जो हमारे glucocartiquide है वो हमारे यहां पे काफी जो रास्ते हैं वो काफी वो तरह से हमारे stress को भी हमें यहां पे उससे हमें बचाते हुए देखने को मिलता है इस्टिस का जो condition में होते हैं तो हमारा जो हमारी जो body है वहां पे glucose की requirement काफी तेज हो जाती है और यह जो हमारा additional glucose की supply है उसको यहां पे ग्लूको कार्टिकोाइड stimulate करने का यहां पर काम करते हैं और फिर उससे जो हमारा ATP form होता है वो फिर हमारे stress की condition को combat करने में उसको यहां पर कम करने में हमें help करता है तो इस तरीके से जो glucocarticoid है वो हमारे stress से जो body का हमारा stress से जो होता है resistance उसको हमें provide करते हुए देखने को मिलते हैं खोब अच्छी quantity में ATP को provide करके उसके बाद में अगर हम लोग बात करते हैं तो इसका जो हमारा पांचवा function है वो क्या है कि जो हमारा high dose अगर glucocarticoid हम लोग अपने patient को देते हैं तो वो हमारे immune response को depress कर देता है हमारे immune system को यहाँ पर depress करता है तो इसका यहाँ पर एक तरसे क्या use है तो जब भी हम लोग किसी भी patient के अंदर organ transplant करते हैं किसी और के organ को अपने जो हमारा patient है जो recipient है उसके अंदर जब transplant करते हैं तो उस depress करने की आवसकता होती है और यह जो इसका depression है वो हमें glucocarticoid के द्वारा होते हुए देखने को मिलता है तो हम लोग आसान तरीके से कह सकते हैं कि अगर वो किसी भी कोई patient है उसका कोई organ खराब हो गया है और किसी और patient के organ को उसके अंदर डालना है तो जब भी हम लोग उसके अंदर उसको transplant करेंगे तो क्या होगा body का immune system उसको reject करने का काम करेगा कि यह भी यह हमारा organ नहीं है यह किसी और का है तो यह जो हमारा organ का rejection है यह जो immune system है उसके कारण होता है और glucocarticoid immune system को depress कर देते है तो फिर हमारी जो body है वो दूसरे के organ को यहां पे accept करना start कर देती है उसके जो हमारा उसका वहाँ पर rejection है उसको retard करने का कम करने का काम करती है उसके बाद में यहां पर जो हमारा है अगला hormone तो अब अगर हम लोग एंडोजन के बारे में बात करते हैं, तो basically जो हमारा एंडोजन है, वो हमारी जो सबसे अंदर की जोन है, वहाँ से हमें सिक्रीट होते हुए देखने को मिलता है, जिसको हम लोग यहाँ पर कहते हैं, जो हमारा रेटिकुलेरिस है, उसके द्वारा हमें एंडोजन सिक्रीट हो उसमें जो हमारा सबसे कह सकते है main या जो हमारा major androgen है वो basically dehydro जो हमारा EP जो होता है androsterone जिसको हम लोग DHEA से indicate करते हैं वो हमारा यहाँ पे हमें secret होते हुए देखने को मिलता है अगर हम लोग इसके function के बारे में बात करते हैं तो at the puberty है जब कोई जो male है वो जब वयस्क हो जाता है तो उस condition में इस place पे क्या होता है कि जो एंड्रोजन है वो हमें testosterone जो हमारा यहाँ पे testosterone है जो की androgen है वो अधिकतर हमें जो males की testis है वहां से हमें produce होते हुए देखने को मिलता है तो इसके कारण हम यहाँ पे कह सकते हैं कि जो हमारा testis के द्वारा जो testosterone जो की androgen है वो secret होता है तो जो हमारा adrenal gland है उसके द्वारा जो androgen secret होता है उसके compression में वो काफी small amount में होता है जिसके कारण की यहाँ पे insignificant simply होता है तो आसान तरीके से कह सकते हैं कि जब कोई male जो है वयस्क हो जाता है वो जब कह सकते है एडल्ट हो जाता है तो उस condition में जो testosterone है जो adrenal gland जो androgen है वो काफी small amount में secret करता है तो इसके लिए यहाँ पे जो हमारा adrenal gland से androgen secret होता है वो males में यहाँ पे insignificant role play करता है लेकिन अगर हम लोग females के बारे में बात करते हैं तो जो हमारी females है वहाँ पे हमारे जो adrenal androgens है वो काफी important role play करते हैं यह उनके अंदर जो होता है एक जो हमारी cycle है जो की कहला है वो libido जो की हमारा एक sex drive है उसको promote करने का काम करता है और यह basically जो हमारा यहाँ पे adenal जो androgen है वो यहाँ पे females के अंदर estrogen में हमें convert होते हुए देखने को प्राप्त होता है उसके बाद अगर हम लोग बात करते हैं तो जो menopause है उसके बाद में जब ovaries जो है वो estrogen के secretion को stop कर देती है तो उस condition में जो हमारे adenal जो यहाँ पे androgen होते हैं वो फिर हमें यहाँ पे estrogen में convert होते हुए देखने को मिलते हैं और यह जो estrogen है वो हमारे females के अंदर का यह काफी important sex hormone है अब हम लोग यहाँ पे जो हमारा दूसरा region है जो की adrenal medulla कहलाता है उसके बारे में यहाँ पे बात कर लेते हैं तो अगर हम लोग adrenal medulla है उसको देखें तो जो हमारा adrenal gland है उसका जो अंदर का region होता है बीच का region है उसको हम लोग adrenal medulla के नाम से indicate करते हैं और इसके अंदर हमारे जो होते हैं यहाँ पे कैसे तने modified जो sympathetic ganglia है एनस के वो यहाँ पे हमें basically देखने को मिलते है अब अगर हम लोगкого इस place पे यहाँ पे बात करते हैं तो जो यहाँ से जो हमारे जो हमारे एनस के यहाँ पे ganglia है वो हमारा जो तो neurotransmitter है, उसको तो release करते ही करते हैं, neurons के अंदर जो impulse का transfer होता है, impulse का flow होता है, उसके लिए ये जो neurotransmitter हैं, उनको तो release ही करते हैं, उसके साथ साथ में जो हमारा adrenal medulla की cells हैं, वो हमें हार्मोन्स को भी secret करते हुए देखने को मिलती हैं, और ये जो हमारा adrenal, जो यहाँ medulla है, उसके अंदर वो cells जो की हार्मोन को produce करती है, उनको हम लोग basically यहाँ पे जो हमारी होती है, यहाँ पे chroma fin cells उसके नाम से indicate करते हैं, तो हम लोग आसान तरीके से कह सकते हैं, कि यहाँ पे जो हमारा adrenal, जो हमारा medulla का region है, वहाँ से neurotransmitter तो secret होते ही हैं, उनके साथ में हमें hormones भी secret होते हुए देखने को मिलते हैं, और यहाँ पे हमारा hormone producing cells है, उनको हम लोग यहाँ पे जो होता है, हमारा chroma fin cells उसके नाम से indicate करते हैं, अब अगर हम लोग इसके द्वारा secret होने वाले hormone को देखें, तो इसके द्वारा हमें दो major hormone secret होते हुए synthesize होते हुए देखने को मिलते हैं, इसमें जो सबसे पहला है वो हमारा epinephrine है, जो की 80% तक यहाँ पे हमें synthesize होते हुए देखने को मिलता है, दूसरा hormone हमारा nor epinephrine है, जो की 20% तक यहाँ पे synthesize होते हुए देखने को मिलता है, और यह जो दोनों hormones हैं, य यह basically हमारा जो sympathetic response है, उसकी intensify, उसको intensify, उसको और तेज करते हुए हमें देखने को मिलते हैं, तो जो हमारा होता है, यहाँ पर sympathetic response वो क्या होता है, कि जब हम लोग जो कोई भी dangerous condition में, या stress की condition में आते हैं, तो जो हमारा sympathetic response है, वो हमें यहाँ पर होते हुए देखने को होता है और यह जो हमारा यहां पर होता है sympathetic response उससे हमारा जो blood pressure है blood का flow वगरा है वो हमें increase होते हुए देखने को मिलता है अब अगर हम दो यहां पर देखें तो जब भी हम लो stressful situations है उसमें होते हैं या exercise वगरा की condition में होते हैं तो उस condition में क्या होता है कि हमें यहां पर जो हमारा होता है fight और जो flight response है वो हमें इन hormones के द्वारा greatly influence होते हुए देखने को प्राप्त होता है अब अगर हम लोग इस place पर बात करते हैं तो जब यह हमारा fight और flight जो हमारा response है वो यहाँ initiate होता है तो उससे फिर हमारा जो hurt का heart rate है वो भी हमें increase होते हुए बढ़ते हुए यहाँ पे देखने को मिलता है और जो force of contraction है वो भी हमें यहाँ पे increase होते हुए देखने को प्राब्थ होता है और यह जो हमारे दोनों response है वो epinephrine और nor और इपिनिफरिन के द्वारा हमें increase होते हुए वो देखने को मिलते हैं और जब यहाँ पे heart rate बढ़ता है उसके साथ में force of contraction उसका increase होता है तो फिर हमारा जो इस place पे heart का output है वो भी हमें तेज होते हुए देखने को मिलता है heart से हमें जादा blood pump होते हुए यहाँ पे देखने को प्राप्त होता है और heart से जब जादा blood pump होगा heart rate बढ़ेगा contraction का force बढ़ेगा तो यहाँ पे साफसी बात है कि जो blood pressure है वो भी हमें increase होते हुए अपने patient में देखने को प्राप्त होता है और जब यहाँ पे जो हमारा blood flow है वो increase होता है तो यह जो हमारे यहाँ पे दोनों hormones हैं वो हमारे blood के जो hurt के through blood का flow है उसको यहाँ पे increase करते हैं हमारा जो liver है, skeletal हमारी muscles है और जो हमारे adipose, tissues हैं उनकी भी activity को हमें increase करते हुए देखने को मिलते हैं और इनमें blood के flow को हमें बढ हाते हुए देखने को प्राप्त होते हैं और अगर हम लोग यहाँ पे बात करते हैं तो यह जो hormones हैं यह basically हमारा जो lungs हैं उनका जो airways है जो उसका air का रास्ता है उसको भी dilate कर देते हैं उसको भी वहाँ पे थोड़ा सा चोड़ा कर देते हैं जिससे कि air हमारे lungs में ज्यादा से ज्यादा फिल होना स्टार्ट हो जाए क्योंकि blood का जब flow तेज होता है तो oxygen की demand भी increase होती है जो हमारी metabolic activity है वो तेज होती है तो carbon dioxide भी हमारे cell से तेज निकलती है तो oxygen का body के अंदर आना भी तेज होना चाहिए और carbon dioxide का body से बाहर जाना भी तेज होना चाहिए जिसके कारण कि यह हमारा जो lungs के airways है उनको वहाँ पे dilate कर देते हैं और जो हमारा air का flow है वो हमें तेज होते हुए देखने को प्राप्त होता है इसके साथ साथ में यह हमारा जो हमारा blood में glucose का जो level है उसको increase कर देते हैं और जो fatty acid हमारे blood के अंदर है उनके भी level को यह हमें increase करते हुए देखने को प्राप्त होते हैं क्योंकि जब हमारी जो body है stress की condition में होती है तो वहाँ पे फिर हमें ज्यादा glucose की requirement होती है ज्यादा जो energy है उसकी requirement होती है तो जो हमारे lipid है glucose है वो जब इसका breakdown होगा तो जो glucose का जो हमारा वो level है उसकी भी ज्यादा requirement होगी उसके साथ-साथ में जब जो lipid है उसका breakdown होगा तो fatty acid भी हमें वहाँ पे अपने blood में ज्यादा होते होगे देखने को प्राप्त होंगे तो I think so यहाँ पे जो हमारा है adrenal gland वो आप लोंको अच्छे से समझ में आ गया होगा इसकी anatomy location clear हो गई होगी इसके द्वारा secret होने वाले hormones भी आप लोंको description में मिल जाएगा इस वीडियो को लाइक करें अपने तोस्तों के साथ share करें और ऐसे ही वीडियो को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न भूलें और हमारे एप को भी इंस्टॉल करना बिल्कुल भी न भूलें थैंक यू